Hello viewers, welcome to my channel. Rasmalai खाना तो हम सभी को काफ़ी अच्छा लगता है, मगर इस लॉकडाउन में जाके rasmalai खाना बिल्कुल भी सेफ नहीं है, तो इसलिए चलिए आज देखते हैं कि rasmalai कैसे बनाई जाती है। यहाँ मैंने एक लीटर पैकेट वाला दूध लिया है, इससे हम छेना बनाएँगे और इस एक लीटर से हम रबड़ी बनाएँगे। आप गाय का ही दूध लें, गाय के दूध से छेना सॉफ्ट होता है। अगर गाय का दूध अवेलेबल नहीं है कोई बात नहीं, आप भैंस का भी दूध ले सकते हैं। छेना बनाने के लिए सबसे पहले दूध को हम बॉईल कर लेंगे। Within four to five minutes दूध बॉईल हो जाता है। फ्लेम ऑफ कर दें। कभी भी गर्म दूध को ना फाड़ें, उससे छेना सॉफ्ट नहीं बनेगा। तो आप देख रहे हैं मैं यहाँ दूध को ठंडा कर रही हूँ। एक से दो मिनट हो चुका है। अब हम इसमें विनेगर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ वाइट विनेगर लिया है, आप चाहें तो नींबू भी ले सकते हैं, लेकिन नींबू से रिस्की हो जाता है, कभी-कभी दूध नहीं फटता है, तो इसलिए विनेगर ले, ईजिली दूध फट जाएगा। एक लीटर दूध के लिए दो चम्मच विनेगर काफ़ी होता है, इसलिए मैं यहाँ दो चम्मच विनेगर ले रही हूँ। अगर आपका दो चम्मच से नहीं फटता है तो आप और एक दो चम्मच ऐड कर सकते हैं, लेकिन आप छेना को धो दीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा विनेगर ऐड करने से विनेगर की स्मेल आ जाती है। अब हम विनेगर को एक चम्मच पानी से डाइल्यूट कर देंगे। तो यहाँ मैंने इसे डाइल्यूट कर दिया है। आप कभी भी दूध में एक ही बार में विनेगर या नींबू का रस ना डालें, इसे आप वन बाय वन कर कर डालें। आप देखेंगे कि दूध हमारा धीरे-धीरे फटना शुरू हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं दूध थोड़ा-थोड़ा फटना शुरू हो, हो गया है। आप देख रहे हैं पूरा दूध से पानी और छेना सेपरेट हो चुका है। अगर आपका इस तरह दूध नहीं फटता है तो आप दूध को थोड़ी देर के लिए और बॉईल करें। दूध का छेना निकालने के लिए हम एक सूती कपड़े का यूज करेंगे। अगर आपके पास सूती कपड़ा नहीं है तो आप कोई भी साफ रुमाल ले सकते हैं। आप इस पानी को फेंके ना, छेना के पानी को आप सब्जी या आटा गूंदने में यूज़ कर सकते हैं। इससे रोटी काफ़ी सॉफ्ट बनेगा। अब हम छेना को एक घंटे के लिए कहीं टांग के छोड़ देंगे। रबड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन से चार दरदरी इलायची ले लिया है, पिस्ता ले लिया है, काजू ले लिया है। केसर को मैंने दूध में डाल के छोड़ दिया जिससे उसका कलर अच्छा आ जाए, और बादाम ले लिया। ड्राई फ्रूट्स आप अपने पसंद से डाल सकते हैं। रबड़ी बनाने के लिए भी एक लीटर दूध लिया है मैंने। इसे तकरीबन थ्री टू फोर्थ करना है हमें और इसे बनाने में तीस से पैंतीस मिनट लग जाएँगे। मैंने यहाँ इलायची डाला है। इलायची डालने से इसका फ्लेवर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आ जाता है।
आप इसे बीच बीच में चलाते रहे, वरना वो बॉटम में दूध चिपक जाएगा। अब इसमें हम केसर डालेंगे। केसर डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अगर आप मार्केट जैसा चाहते हैं कि आपका rasmalai बने तो आप इसमें lemon yellow food colour add करें। ध्यान रहे, फूड कलर आप एक पिंच लें, ज़्यादा ना लें। तो आप देख रहे हैं ये इसका कलर कितना खूबसूरत आ गया है, लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट जैसा। तो रबड़ी हमारा बनके तैयार है। इसमें सारा ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स आप रफली चॉप करके ऐड कर सकते हैं। इसके जितने भी मलाई है साइड से, उन सबको निकाल के आप दूध में मिलाएं। इससे दूध हमारा गाढ़ा हो जाएगा जल्दी से। यहाँ मैंने हाफ कप चीनी लिया है। एक लीटर दूध से रबड़ी बनाने के लिए हाफ कप चीनी काफ़ी होता है। रबड़ी ऑलमोस्ट बन के तैयार है। अब हम इसे फोर टू फाइव मिनट्स के लिए हाई फ्लेम पे पकाएंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे। छेना का पानी सारा निकल चुका है। इसे मैंने एक घंटा के लिए टाँग के रख दिया था। अगर आपका छेना ज़्यादा ड्राई हो चुका है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दें। अगर ये ज़्यादा ड्राई रहा तो छेना आपका सॉफ्ट नहीं होगा और rasmalai भी आपका सॉफ्ट नहीं बनेगा। तो इसे आप अच्छे से मैश करें ताकि ये सारा अच्छे से एक डो बन जाए, ऐसे बिखरा हुआ ना रहे। देख सकते हैं मैं यहाँ इसे कितने अच्छे से मैश कर रही हूँ। कभी-कभी क्या होता है, चाशनी में छेना डालने से वो खुल जाता है, तो इसे बाइंड करने के लिए मैंने यहाँ डेढ़ चम्मच अरारोट ले लिया है। अरारोट से क्या होता है, वो अच्छे से बाइंड हो जाता है और चाशनी में जाके नहीं खुलता है। तो अब ये डो बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसके छोटे-छोटे पीसेस बना लेंगे। पीसेस आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, शेप भी आप अपने हिसाब से इसको दे सकते हैं। ओवल शेप देना हो या फिर इसको सर्कल जैसा भी रखना हो, चपटा करना हो, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो ये सारे पीसेस बन के रेडी हैं। अब हम चाशनी बनाते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ साढ़े तीन कप पानी लिया है और एक कप चीनी लिया है।
अब हम फ्लेम हाई करके इसे अच्छे से बॉईल होने देंगे। इसकी चाशनी आप रसगुल्ले जैसी ना बनाएं, इसकी चाशनी बहुत पतली होनी चाहिए। तो चाशनी हमारा बनके तैयार है। आप देख सकते हैं ये अच्छे से उबल रहा है। अब सारे पीसेस हम वन बाय वन करके हाई फ्लेम पे ही डालेंगे। थ्री टू फोर मिनट्स के लिए इसे छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं इसके पीसेस कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। अब इसे हम 11 से 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख के ढक देंगे। आप देख सकते हैं इसके पीसेस कितने अच्छे हो गए हैं फूल के। मेरा बर्तन यहाँ थोड़ा छोटा पड़ गया है, आप इसे बड़ा बर्तन लें। देखिए ये कितना सॉफ्ट बना है। ये बनके तैयार हो चुका है। इसे अब हम एक आध मिनट के लिए और पकाएंगे हाई फ्लेम पे ही। आप देख सकते हैं इसके पीसेस और ये कितने कितने ज़्यादा सॉफ्ट लग रहे हैं। सारे पानी को हम निकाल लेंगे और सारे पीसेस को हम एक बाउल में डाल लेंगे और ये रबड़ी हम ऐड कर लेंगे। ध्यान रहे एक चीज़, अगर आपके दोनों चीज़ ठंडे हो चुके हैं तो किसी एक चीज़ को आप गर्म कर लें, जिससे आपका जो छेना बना या फिर आप उसको रसगुल्ला कह लें, वो इस रबड़ी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। इसे आप गर्म में ही रखें, फ्रिज में ना डालें, क्योंकि फ्रिज में डालने से वो ठंडा हो जाएगा और रबड़ी को एब्जॉर्ब नहीं करेगा। आप पाँच से छः घंटे के लिए इसे छोड़ दें, उसके बाद इसे फ्रिज में डालें। तो लीजिए rasmalai बनके तैयार है। आप भी इसे बनाइए और टेस्ट करके बताइए। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel. Have a nice day.